पूर्ग आइप के यह सब इसने किया है महाराज इस तक्षक नाग ने की पुझे क्षेमा कर दीजे माराज की मैं पर्थिशोद में अंधा हो गया था तक्षक तू शमा के योगी नहीं है पिर भी यदि शमा मांगना चाहता है तू उस अंगर अक्षक से मांग जिससे हमने तेरे कारण मृत्ति उदंड दे दिया था उसकी अंधी मां से मांग जिसके घर का सहरा चिन जाता समराट हमें नाम देऊ और उसकी मां को ढूडने जाना होगा नहीं महाराज इसकी कुई आवशकता ले वो यहां आते ही होंगे आपने उन्हें संदेश वो आ गया महाराज मैं जान गया तुम निर्मल हो निर्दोश हो सारा का सूर इस तक्षक नाग का है मुझे छमा कर दो अंगरक्षक मैं दुबार ऐसी गल्ती कभी नहीं करूँगा तक्षक यदि सच में तुमारे मन में ये भाव जागा है तो यह प्राश्चित के निशानी है तुम नागराज के साथ कुनह नागलोक वापस लोट जाओ और अपने कर्मों का प्राश्चित करो धन्यवाद नागराज हमारी सहायता के लिए बहुत भुत धन्यवाद नहीं समराट नहीं ये तो हमारा करतव्य है चलो नामदेव एक प्रात्ना है यदि सुईकार कर लोगे तो समझोगा तुमने मुझे प्राश्चित करने का आउसर दे दिया आप महाराज आदेश कीजिए नामदेव विश्वास फात्रता की कोई कीमत कोई इनाम नहीं होता परंदु उपहार स्वरूप हम चाहते हैं तुम अपनी मा के साथ हमारे पास रवो जो आग्या महाराज समराट विक्रमा दिखते मैं आपका हरदे सहाबारी हूँ आपने मेरी पत्नी के साथ साथ मुझे भी अन्याय करने सा बचा लिया क्या बात हो मारन दागेश विली इस खुशी के अफसर पे आपकी आँखों में आसू क्यों है हमारा अनुष्ठा नधोरा ही रह गया अब हम नी संतान ही रह जाएंगे अब हमें इस राज्ये को छोड़ कर जाना होगा और नी संतान के आपकी आपकी को अबहांगे आपकी आपकी को जिलीके आपकी आपक। हाँ ठीक है भाशाएं भी आती है मैं इन से बात कर सकता हूँ वाँ श्रीमान बेताल वाँ आपकी महीमा देखकर दिन प्रती दिन मेरे रेदे में आपका स्थान और उचा होता जा रहा है आप महान है आप वो तो मैं हूँ ही लेकिन राजन क्या आप जानना नहीं चाहेंगे कि मैंने इस कभूतर से क्या का और फिरिसमे मुझ से क्या क्या दिया कि मुझे इनी जोर से अस्या लगी अवाश्य जानना च्छोंआ हु पस्वि dug 0 कि मैंने मित्र के सिंगासंद पर राजा भोज बैटने योगिये तो पता है इसने क्या रहा है इसने मुझसे का कि श्रीमान बेताल ये तो आप वैसा ही प्रश्न कर रहे हैं कि जैसे आप पूछ रहे हों कि क्या एक छोटी सी डिविया में बड़ा सा हाथी फैल कर सो सकता है या नहीं देखा राजर मतलब इस कभूतर में भी कह दिया कि आप मेरे मिद्र के सिंगासन के लायक नहीं श्रीमान बेताल में आगे की कथा सुनना चाहूंगा मुझे पता था आप यही कहेंगे खट करेंगे मानेंगे नहीं तुन यह आगे की कथा हमें एक शमा करना काल दिए यदि संसार के हित से बंधे नहीं होते तो आपके साथ ऐसा कभी नहीं करते अब आप मुक्त हो आप अपने लोक वापस जा सकते हैं काल दिए यक्रवर्ती समराट विक्रमा देते आपने अपना परोपकार करके अपने समस्या का समाधान कर लिया किन्तु हमारी समस्या का समाधान अभी तक नहीं हुआ हमारी समस्या वैसी की वैसी है क्या है आपकी समस्य काल دی अमारी समस्य ये है कि हम यहां से खाली हाथ बिना किसी आत्मा को अपने साथ लिये यहां से लौट नहीं सकते आप तो न्याय प्रिय संब्राट विक्रमादित्श हैं न अब आप ही हमारा न्याय कीजिए विधी के विधान के अनुसार किसका जीवन हम साथ लेकर जाएं कौन है जो अपनी इच्छा से अपने प्राण त्यागेगा और विधी के विधान को पूरा करेगा हमें किसी का जीवन दीजिए विक्रमा देते हमारा आना सार्थक कीजिए काल मेरे मित्र के सामने खड़ा था और ऐसे अड़ा था क्योंकि चुनोती शक्ति की नहीं थी बलकि न्याय की थी कि काल के साथ न्याय हो तो कैसे हो और बिना न्याय हुए वो जाने को तैयार ही नहीं था और यह तूट सकती है था और रहेगा कि काल एक बार आ गया तो बिना प्रांड लिये वापस नहीं लोट सकता समराट क्या सोचा आपने क्या है मेरा न्याय शीग्र बताओ क्योंकि जब तक आप न्याय नहीं करेंगे मैं यहां से नहीं जाओंगा और जब तक मैं यहां से नहीं जाओंगा विधी की व्यवस्था और समय का चक्कर रुका रहेगा और इस व्यवस्था को बाधित करने के उत्तरदाई होंगे आप हमारे कारण ना तो विधी की व्यवस्था में बाधा आएगी और ना ही समय का चक्र रुकेगा तो शीख्र बताईए आपको केवल एक ही आत्मा चाहिए ना फिर वो चाहे किसी की भी हो भेद केवल देह में होता है आत्मा तो सब की एक जैसी होती है आप यहम लोग चलने की तैयारी कीजे कालदेव किन्तु वो जीव कहां है जिसकी आत्मा मैं अपने साथ लेकर जाऊंगा मुझीव आपके सामने खड़ाए का आत्मा को निकाल दीजे नहीं नहीं मैं ये नहीं कर सकता समराथ मैं आपके प्राण नहीं ले सकता समराथ किन्तु क्यों आपको तो केवल एक आत्मा ही चाहिए ना आपके प्राण लेने का आर्थ है संपूर्ण प्रत्वी लोक का नश्ट, हहकार, अंधकार, आपकी पत्नी, आपकी प्रजा, इन सब का क्या होगा, सब तूट जाएगा, सब बिखर जाएगा कुछ नहीं तूटेगा और कुछ नहीं बिखरेगा कालदेव समय के लेप ने बड़े से बड़े घाव को भर दिया है फिर ये शरीर भी तो मिट्टी कही बना है इस शरीर को भी एक न एक दिन मिट्टी में ही तो मिल जाना है तो फिर ये आज ही क्यूँ नहीं काल देगा ठीक है, मुझे न्याय प्री, परोपकारी, चक्रवर्ती समराट विक्रमा देत्ते का न्याय सुईकार है समराट, मुझे आपकी एक और अन्मती चाहिए आदेश दीजिए समराट मैं जानता हूं कि आप सह शरीर मेरे साथ चल सकते हैं किन्तो काल किसी को उसके शरीर के साथ नहीं ले जा सकता काल की विधी में ऐसी वेवस्ता नहीं है मुझे अन्मती दीजिए कि मैं आपकी देह से आपकी आत्मा को मुक्त कर सको अन्मती है आपको समराट विक्रमा देते हैं धर्ती लोग की आपकी आत्रा समाप थुई समझ में नहीं आ रहा है काल अभी तक आया क्यों नहीं यमराज के चर्णों में काल का प्रणाम कहां थे काल तुम इतना विलम क्यों लग गया आने में जबके तुम ध्वनी की गती से जाते हो और बिजली की गती से आते हो महराज प्रित्वी लोग में एक सत्य पुरुष ने मुझे रोग लिया था उसने मुझे बंदी बना लिया परिडाम सुरूप जिसको मुझे लाना था उसके स्थान पर किसी और को लाना पड़ा किसे लेकर आये हो चक्रवर्ती समराठ विक्रमादित्य को लेकर आये हो महराठ इन्होंने ही तो मुझे रोका था और समय पर उस जीव के पास पहुचने नहीं दिया और वो भी उसके परोग कार के लिए इन्होंने मुझे रोक कर जीव की रक्षा की है ऐसी परिस्थिती में मैं क्या करता महराठ तो ले आया ही नहीं क्यमराठ ये क्या नर्थ किया है काल ने चक्वरती समराठ विक्रमादित्य को अकाल मृत्यू दी है नहीं इंद्रदेव इसमें काल देव की कोई गलती नहीं हमने अपनी स्वेच्छा से अपने प्राण त्याग किये समराठ आपकी इच्छा आपकी मृत्यू पर नहीं है आपकी इच्छा केवल आपके जीवन पर है और अभी आपको जीना है संसार को आपके आवश्यक्ता है इसलिए आप अपनी सो अच्छा से मृत्यू का वरण नहीं कर सकते हैं क्यम्राज सब्राट के प्राण डोटा दीजिए गिन्तु अब यह संभाव नहीं है इंदर देव क्यों संभाव नहीं है क्योंकि जिस नाम देव की मृत्यू निश्चित थी वह मृत्यू के बाद महाराज रुद्र प्रताप के यहां पत्र रूप में जन्म लेने वारा था यह ज़िए अब मैं सम्राट विक्रमादित्य को मुक्त करता हूं तो जीवन मरण का सारा विधन असंतुलित हो जाएगा उस भूल इस असंतुलन को सुधारने का कोई उपाय एक उपाय है जै क्या यदि सम्राट विक्रमादित्य राजा रुद्र प्रताप के जीवन में अपने कर्मपुण्य से संतान की व्यवस्था कर देंगे ज़िसम्राट ने ऐसा किया तो आप इन्हें इनके प्रांड लोटा देंगे अवश्य ठीक है तो लोटा दीजे इन्हें इनके प्रांड बस केवल एक सप्ताह के लिए लोटाऊंगा इनका जीवन उसी एक सप्ताह में इन्हें राजा रुद्र प्रताप के यहां संतान की व्यवस्था करनी होगी यम्राज सम्राट दिक्रम दितने बहुत ही प्रतापी सम्राट है व्यवश्य सफल होगी किन्तु सफल इने निर्धारित समय के भीतर होना होगा इन्द्र देव यदि एक सप्ताह के भीतर संतान की व्यवस्था कर देंगे तो जीवन और मरन का चक्र तो बचेगा ही साथ ही इनका जीवन भी समाप्त होने से बच जाएगा अन्य था इनकी म्रत्य को कोई टाल नहीं पाएगा कुछ ऐसा उपाई कीजिए जन्ब और मरत्यों दोनों की ही विवस्था खंडितनाओ आप ही अबिस काले में विधाता प्रह्मदेव ही हमारी सहाइता कर सकते है अम्परमदेवाएनमा अम्परमदेवाइनमा अम्परमदेवाएनमा एपरमपिताप परमदेव हमें दर्शन दीजिए हम गंभिर समस्या के दलदल में धसे हुए हैं, हमारा मार्ग दरशन कीजिए, हमारे सम्मुक पस्तित होई है, एक परम प्रतापी चक्रवर्ती सम्राथ विक्रमद, नेत्र खोलिए, कहिए क्या समस्या है, हम किस प्रकार आपकी सहायता करने से हैं, अमदेव, हम जिस संकट में घिरे हुए हैं, उस संकट से उभरने का मार्ग बताई है, हम तो अपनी जान दे कर भी उभर नहीं पाए, आपी एक सहारा है विठात, संकट है, नामदेव, नामग व्यक्ति की जीवन की रक्ष्या करके, महाराज, रुद्र, पताप और महाराणी, रागेश्वरी की संतान प्राप्ति का मार्ग बंद कर देना, हम उनके संतान प्राप्ति का मार्ग जानना चाहते हैं, ब्रहमदेव, मार्क तो है सम्रार, किन्तु सरल नहीं है, इसका पथिक अकेला नहीं होता है। आप मार्क बताईए ध्रमदे, मार्क को सरल बनाना यक्ति के हाथों में होता है। वो है संतान दान का मां यद alligator कोई अपने भग्य की संतान उस दमपत्ते को दान कर दे तौसके यहाँ, संतान का जंथ, भोसας जंथ। फिसके कोई और क्यों है। हम अपनी संतान दान कर देंगे उन्हे, अब हमारी संतान उन्हें दे दीजे जे भ्रमते। इसके लिए आपको अपनी पत्री से सहमती लेने हूँ हम अपनी पत्री को जानते है, ब्रह्मदेव वो मनाननहीं करें फिर भी, वो एक स्ढी है और स्ढी को संथान का मोहदित अधिक होता हम उन्हें मनानलेंगे, ब्रह्मदेव और ये भी जान लीजी कि आपके भाग्ये में केवल एक ही संतान है और उसे दान कर देने के बाद ना तो आपकी पत्नी मात्रित्व सुख को भोग सकेंगी और ना ही आप अपनी संतान का मुख देख सकते अभी निरने आपको करना है हमने निरने ले लिया है ब्रह्मदेर यदि हमारे परोपकार से किसी का जीवन सुखमई होता है तो हमें वो परोपकार कर देना चाहिए आप हमारे भाग की संतान उन्हें दे दीजे ब्रह्मदेर ब्रह्मदेर ब्रहें पहले लागा जाए रादा बागटनी संताना है क्रूब ख़ख़ जसे लिए पहले है क्लिक तो लिए विडिए ख़ख़़ निवाचे का एक एन और विज़ों